नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपाली है। मैं ब्लेसिंग टीम भुवनेश्वर से हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे VLADIMIR MEGRE की रचना Anastasia के चैप्टर 20 के बारे में, जिसका शीर्षक है एक नस्वर पाप। दोस्तों, अब तक हमने जाना और पढ़ा कि किस तरह Anastasia लेखक द्वारा हम तक संदेश पहुँचा रही है कि हमें प्रकृति के साथ अपना संबंध बनाए रखना है, साथ ही साथ अपनी आत्मा के साथ संबंध बनाना है। प्रकृति के साथ जब हम संबंध बनाएँगे तो हमारी आत्मा में स्वच्छता आएगी और इस तरह हम एक सरल और सुलभ जीवन यापन कर पाएँगे। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की तरफ और जानते हैं आज का संदेश हमारे लिए और लेखक के लिए क्या है Anastasia का। व्लादिमीर, मुझे अभी भी आपको उन शर्तों के बारे में बताने की ज़रूरत है जिनके तहत आप बैंक से धन प्राप्त करेंगे जब आपके खातों में बहुत सारे पैसे होंगे। आगे बढ़ो Anastasia, यह मेरे लिए एक सुखद अनुभव होगा, मैंने उत्तर दिया। हालाँकि मैंने जो सुना उससे मेरी खुशी घोर निराशा में परिवर्तित हो गई। आप खुद ही न्याय कीजिए जो Anastasia ने शर्त निर्धारित किए हैं खातों से पैसे निकालने के लिए। Anastasia ने कहा, अपने बैंक से खाते निकालने के तीन दिन तक आपको कोई भी नशीली पदार्थों का सेवन नहीं करना है, जैसे कि शराब। जब आप बैंक पहुँचे, प्रबंधक को अपने पास मौजूद उपकरणों और कम से कम दो गवाहों की मौजूदगी में इस शर्त के साथ आपकी सत्यता के अनुपालन को सत्यापित करना होगा। यदि यह पहली शर्त पूरी है, होती है तो आपको दूसरी शर्त को पूरा करने के लिए आगे बढ़ना है या आप आगे बढ़ सकते हैं। आपको बैंक प्रबंधक और दो गवाहों की उपस्थिति में कम से कम नौ बार घुटने टेकने चाहिए। लेखक कहते हैं, उनकी, उसकी इस महत्वहीन यानी कि बिना सिर पैर की बात या बेतुकी बातों को सुनकर मैं घोर निराशा में डूब गया और उछल कर खड़ा हो गया। वह भी खड़ी हो गई। मैं अपने कानों पर विश्वास नहीं कर पा रहा था और जवाब दिया, पहले वे मेरी शराब की मात्रा जांचेंगे और फिर मुझे इस तरह कम से कम नौ गहरे घुटने मोड़ने हैं, है ना? हाँ, Anastasia ने जवाब दिया। और प्रत्येक घुटने के मोड़ने के लिए वे आपके खाते में आपके वर्तमान मूल्य पर अधिक एक मिलियन से भी अधिक रूबल, जो कि वहाँ की करेंसी है, जारी करने में सक्षम होंगे। मैं क्रोध और झुंझलाहट की भावना से अभिभूत था। मैंने Anastasia से कहा, आप किस आधार पर यह तर्क विहीन बातें कह रही हैं? मैंने आप पर विश्वास किया। मुझे लगने लगा था कि आपको बहुत सारी विषयों पर जानकारी है।
आप बहुत सी चीज़ों में सही भी थी। आपकी तर्कों में तर्क था, लेकिन आपकी इस तर्क रहित और बेतुकी बात को सुनकर मुझे पूरा विश्वास हो गया कि आप एक मानसिक बीमार से पीड़ित पागल और बेवकूफ़ औरत हैं। आपकी इस नवीनतम तर्क और अर्थ रहित बातों ने मेरी राय आपके प्रति बदल दी है। यह सिर्फ़ मेरी राय नहीं है, कोई भी समझदार व्यक्ति मुझसे सहमत होगा। मुझे बताओ, आप इन शर्तों के तहत मुझसे अपनी किताब लिखवाना चाहती हो? हाँ, Anastasia ने जवाब दिया। आप अब सचमुच पागल हो गई हैं। क्या आप मुझे यह बताना चाहती हैं कि आप बैंकों को निर्देश लिखने या इस आदर्श को प्रकाशित करने की योजना बना रहे हैं? Anastasia ने जवाब दिया, नहीं, वे इसे पुस्तक में पढ़ेंगे, वे उसके अनुसार कार्य करेंगे, अन्यथा वो दिवालिया हो सकते हैं। हे भगवान, और मैं इस प्राणी की तीन दिन से बातें सुन रहा हूँ, लेखक ने फिर Anastasia से कहा। अब यह मत कहना कि बैंक प्रबंधकों को भी मेरे साथ घुटने टेकने होंगे, वह भी गवाहों की उपस्थिति में। Anastasia ने कहा, हालाँकि मैंने उनके लिए उतने सख्त शर्तों को नहीं रखी है जैसे कि आपके लिए, लेकिन ये उनके लिए अच्छा होगा जितना आपके लिए। लेखक ने Anastasia से पूछा, तो आप केवल मेरे फ़ायदे के लिए ऐसा कर रही हैं? आपको जरा भी अंदाज़ा है आपने मेरा क्या मज़ाक बनाया है? अब मुझे समझ में आ रहा है कोई कैसे एक पागल और बैरागी के प्यार में बर्बाद हो सकता है। आपने चाहे इस स्थिति की कल्पना या सत्यता को अपने सपने में देखा हो, लेकिन कोई भी बैंक इस शर्तों के तहत मेरी सेवा करने के लिए राजी नहीं होगा। ठीक है, आप यहाँ खड़े होकर अपने घुटने मोड़ सकते, मोड़ने की मूर्खता कर सकते हैं, ऐसा लेखक ने Anastasia से कहा। बैंक सहमत होंगे और इसे आप जानते हैं या नहीं, आपके लिए खाते खोलेंगे। केवल वे बैंक जो नैतिक रूप से काम करने के लिए इच्छुक हैं और लोग उन पर भरोसा करेंगे और उनके पास आएँगे। Anastasia ने अपनी बात पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहते हुए कहा। मैंने खुद को अधिक चिड़चिड़ा और क्रोधित पाया। यह नाराज़गी Anastasia के साथ साथ खुद पर भी थी कि मैंने अपना आधा से ज़्यादा समय इस बकवास को सुनने में और समझने में लगाया, जो कि आधु, आधी अधूरी निकली। इस नाराज़गी और चिड़चिड़ेपन में मैंने Anastasia को अभद्र भाषा बोल दी। वह एक पेड़ के पास खड़ी थी, उसका पीठ पेड़ से सटा हुआ था। उसका सिर थोड़ा झुका हुआ था, एक हाथ उसकी छाती से जुड़ा हुआ था, दूसरा ऊपर की ओर उठा हुआ था, हल्के से लहराते हुए। मैंने उस इशारे को पहचान लिया। उसने हर बार इसका इस्तेमाल आसपास की प्राकृतिक वातावरण में शांति लाने के लिए किया है, इसलिए इससे मुझे डर नहीं लगा।
साथ ही मुझे यह एहसास हुआ कि इस अवसर पर उसे शांत होने की क्यों ज़रूरत है। मैंने मेरे द्वारा निर्देशित हर अपमानजनक और असभ्य शब्द Anastasia के तन बदन में एक चाबुक की तरह पड़े, जिससे उसका पूरा शरीर कांपने लगा। मैं चुप हो गया, मैं फिर से घास पर बैठ गया, Anastasia से दूर हो गया, यह तय करते हुए कि मैं अपने आप को शांत कर दूँ और नदी के किनारे वापस चला जाऊँ और उसके साथ बिल्कुल भी बात न करूँ। लेकिन जब मैंने उसकी आवाज़ को अपने पीछे से पुकारते हुए सुना तो मैं चकित रह गया कि उसमें नाराज़गी या फटकार के जरे भी संकेत नहीं था। आप जानते हैं Vladimir, मनुष्य के साथ जो भी बुरा होता है वह मनुष्य द्वारा स्वयं किया गया होता है। जब भी वह आध्यात्मिक सत्ता के नियमों की अवहेलना करता है और साथ ही प्रकृति के साथ अपना संबंध तोड़ता है। अंधेरे की ताकत आपकी तकनीकी जीवन शैली के तत्काल आकर्षण के साथ उनका ध्यान भटकाने की कोशिश करते हैं, जिसमें जिससे कि वे बाइबल में बताए गए सरल सत्य और आज्ञाओं को भूल जाते हैं और अंधेरे की ताकत अक्सर सफल हो जाते हैं। मनुष्य में अभिमान एक नश्वर पाप है। अधिकांश लोग इस पाप के अधीन हैं, इसलिए मैं इस समय उन सभी भयानक विनाशकारी प्रभावों को उत्पन्न होने नहीं दूँगी। घर लौटने के बाद आप स्वयं या किसी ज्ञानी, प्रबुद्ध या एनलाइटेड व्यक्ति की सहायता से इस बात को समझेंगे और इसे मानेंगे जो आपसे मिलने आते हैं। अभी के लिए मैं केवल ये कहूँगी, अंधेरे की ताकतें जो प्रकाश की ताकतों के बिल्कुल विपरीत हैं, हर पल यह सुनिश्चित करने के लिए काम कर रही हैं कि मनुष्य इस पाप को न जाने दे और पैसा इस अभियान में उनके बुनियादी उपकरणों में से एक है। वही हैं यह जिन्होंने पैसे की इस अवधारणा को सोचा था। पैसा एक उच्च तनाव क्षेत्र की तरह है। अंधेरे की ताकतों को इस आविष्कार पर गर्व है। वे खुद को प्रकाश की ताकतों से भी मजबूत मानते हैं क्योंकि वे पैसों के साथ आए थे और पैसा लोगों को उनके वास्तविक उद्देश्य से विचलित करने के लिए सक्षम है। यह महान टकराव सहस्त्र सहस्त्र शताब्दियों से चला आ रहा है और मनुष्य इसका मुख्य केंद्र है। लेकिन मैं नहीं चाहती कि आप इस पाप के दास बनो या हिस्सा बनो। मुझे एहसास है कि इस प्रश्न को सुलझाने के लिए केवल स्पष्टीकरण पर्याप्त नहीं है, क्योंकि हजारों हजारों वर्षों से स्पष्टीकरण के बावजूद भी मानव जाति ने इस पाप को विरोध करने के करने के साधनों को नहीं समझा और नहीं खोजा।
और यह स्वाभाविक है कि आप इसे खोज भी नहीं पाएँगे। लेकिन मैं वास्तव में आपको इस नश्वर खतरे से बचाना चाहती हूँ जो आत्मा को भ्रष्ट कर सकता है। इसलिए मैंने सिर्फ़ आपके लिए एक विशेष स्थिति के बारे में सोचा जो अंधेरे की ताकतों के इस उपकरण को तोड़ देगी या असफल कर देगी या यह तरीके पाप के विनाश के लिए विपरीत तरीके से काम करेगी। इसलिए वे इतना क्रोधित हो गए, उनका क्रोध आप में प्रत्यारोपित किया गया और आप उस क्रोध के हिस्से के बल पर मुझ पर चिल्लाने लगे, मेरा अपमान करने लगे। वे पहले मुझ, मुझे आप पर गुस्सा दिलाना चाहते थे बदले में, लेकिन मैं ऐसा कभी नहीं करूँगी। मैंने महसूस किया कि मैंने जो सोचा था वह सटीक रूप से प्रभावित होगा और अब यह स्पष्ट है कि हज़ारों वर्ष से त्रुटिपूर्ण रूप से काम करने वाली उनकी प्रणाली को वास्तव में तोड़ा जा सकता है। मैं अभी तो मैंने यह केवल आपके लिए किया है, लेकिन मैं दूसरों के लिए भी कुछ सोचूँगी। अब उस मादक जहर को कम से कम पीने और कम अहंकारी और जिद्दी बनने में क्या हर्ज है आपको? आप किस बात से इतने परेशान थे? बेशक यह गर्व, अभिमान और घमंड ही था जो आपको परेशान कर रहा था। वह चुप हो गई और मैंने सोचा कि Anastasia का दिमाग कभी कभी नामुमकिन हो जाता है और कभी कभी मजाकिया हो जाता है, जिससे कि एक बैंक में गहरे घुटने मोड़ने की पूरी तरह से असामान्य स्थिति को इतनी गहरी अर्थपूर्ण तर्क के साथ वो मुझे समझा सकती है। बेहतर होगा कि मैं इस बारे में थोड़ा और शांति से सोचूं। Anastasia के ऊपर मेरा गुस्सा ख़त्म हो गया और उसके स्थान पर एक असहज अपराध बोध की भावना पैदा हो गई। हालाँकि मौके पर माफ़ी मांगने की बजाय मैंने सुलह की इच्छा के साथ उसकी ओर रुख किया। Anastasia ने भी मेरी आंतरिक स्थिति को महसूस किया। उसने तुरंत एक हर्षित सिरहन भर दी और तेज गति से बात करने लगी। तो दोस्तों, यहाँ पर Anastasia का हम पर यह संदेश है कि हमें पैसे की बात जहाँ पे भी आती है वहाँ पे सावधानी बरतते हुए उसका उपयोग करना चाहिए। तो अब तक के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।